मुख्यालय से सटे तुलसियाही गांव की ये महिलाएं पहले घरेलू कामकाज करती थी। आर्थिक तंगी और काम मिलने की अनिश्चितता हमेशा इनको सताती थी। फिर मिलन देवी और इन जैसी अन्य पंद्रह महिलाओं ने एक समूह बनाकर पैसे जोड़ने शुरू किए। इनके पास जब तीस चालीस हजार रुपए हो गए तो इन्होंने सोचा कि इन पैसों से मखाने का व्यापार शुरू किया जाए। सहरसा अपने मखाने के लिए मशहूर है। यहाँ के मखाने की न सिर्फ देश में बल्कि विदेशों में भी मांग है। मिलन देवी कहती हैं कि हमने गुणवत्ता का ख्याल रखा, जिससे हमारे मखाने की मांग तेजी से बढ़ी।
तऽ एक दिन विचार करलियै कि अपना गाँवमे मखानके खेती होइ छै, किया ने अपनो आरके मखानके काम शुरू करल जाय। तऽ कुछ कुछ पैसा तीस चालीस हजार रुपया सब गोटे मिल कऽ लगेलियै। लगेलियै तऽ मखानके बिजनेस शुरू करलियै। शुरू करलियै तऽ क्वालिटी हमरा आरके बढ़िआँ भेलै। बढ़िआँ भेलै तऽ पहिले अपने शहरमे जाइ रहियै, जेना शहर से चाहे खगड़िये जाइ रहियै। आ आब से हमरा आरके मखान एतना सुन्दर भेलै, क्वालिटी एतना सुन्दर भेलै कि देश विदेश तक जाइ छै।
कल तक अपने पुरुषों के कमाई पर निर्भर रहने वाली इन महिलाओं ने आत्मनिर्भरता का एक नया सबक पढ़ा है। इसी समूह की महिला सदस्य अनीता देवी बताती हैं कि वे मखाने की खेती खुद कर रही हैं और इसकी वजह से उनका कारोबार लाखों में पहुंच गया है।
जे सब अपनो आरके जे छै जेंट्सके अनुसार छोड़ि कऽ अपनो आरके खेती करनाइ छै। तऽ मखानाके खेती करलियै तीन चारि बीघा तऽ बढ़िएँ भेलै। तीन चारि करीब पाँच छओ क्विंटल निकलि गेलै मखाना। ओकरा से बेचलियै तऽ पचास साठि हजार टका होइ गेलै। ओहिसँ जे छै बाल बच्चा आर ई सब पढ़लकै लिखलकै, आगाँ चलि कऽ बढ़िआँ बनलै। आओर सब हमरा आरके देखौंससँ जे छै आओर महिला सब देखौंस करलकै जे अपनो आरके खेती करबै तऽ एहिसँ ज्यादा हेतै पैसा कौड़ी, बाल बच्चा पढ़तै लिखतै, आगाँ चलि कऽ आगाँ बढ़तै, नीकसँ रहबै, पिन्हबै ओढ़बै, यही सब हेतै। अभी तऽ लाखो टकाके कारबार होइ रहल छै। अगिला सालसँ इहोसँ ज्यादा हेतै। अनीता कुमारी, तुलसियाही।
अब गांव की दूसरी महिलाएं भी इनसे प्रेरणा लेकर इनके समूह से जुड़ चुकी हैं और अपनी मेहनत और लगन के बल पर पैसे कमा रही हैं। कंचन देवी ऐसी ही एक महिला है।
देखबे करलियै, हमरा आरके बढ़िएँ बिजनेस जा रहल छै। मखाना क्वालिटी बढ़िआँ बनि रहल छै। हमरा आरके एतेक अच्छा सुन्दर क्वालिटी छै कि बाहरके व्यापारी एतना आबै छै कि ओतना दए नहि पाबै छियै।
महिलाओं के इस समूह से खरीदारी करने वाले व्यापारी भी इनसे प्रभावित हैं और मखाने की गुणवत्ता से संतुष्ट हैं।
हम बाहर से आए हुए हैं। यहाँ महिलाओं द्वारा अत्यधिक मखाना का उत्पादन किया जाता है।
यहाँ का मखाना बेस्ट होता है इसलिए बाज़ार में इसका अत्यधिक डिमांड है। अच्छा खासा इससे मुनाफा भी हमको होता है।
इन महिलाओं की सफलता की कहानी यही साबित करती है कि इंसान में मेहनत और लगन हो तो असंभव भी संभव हो सकता है और इंसान अपनी तकदीर बदल सकता है। सहरसा से आनंद झा की रिपोर्ट, Doordarshan SAMACHar, Patna.
भारत।